माहिष्ट लामोदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाट टाइम्स मुम्रा सबजी मार्केट को लेकर बवाल मचा हुआ है दर असल अब रमजान शुरू हो रहा है और मार्केट के टाइम को लेकर लोगों में काफी गुसा है हपते में तीन दिन मार्केट खुलती है और चार दिन बंद रहती है ऐसे में तीन दिन मार्केट लगने के वज़े से काफी भीड होती है वो भी इतनी भीड होती है कि सोचल डिस्टेंसिंग का नामों निशान दूर दूर तक नजर नहीं आता है। कौन मार्केट में जाएगा कैसे महिलाएं खरीदारी करेंगी। महिलाओं ने बताया कि तीन दिन मार्केट खुलने की वज़े से काफी भीड हो रही है। में लगना चाहिए। महानगर पालिका के खिलाफ खरीदारी करने वाले लोगों ने काफी नाराजगी थी। तीन दिन मार्केट लगना और इसी लिए भीड हो रही है। क्योंकि शहर में क्रोना संक्रमर तेजी से फैल रहा है और सुनिये महिलाओं ने मार्केट के समय और हर रोज रमजान में मार्केट लगाने की मांग को लेकर क्या कुछ कहा है। फिर हम लोग पर अब्जिक्शन उठाया जाता है। और वह भी एक दिनार अभी रमजान स्टार्ट हुआ है। हम लोग 12 बजे इतनी कड़क दूप में कैसे पब्लिक निकलेगी। और कैसे खरीदी करेगी। ऐसा तो हम लोग और बीमार हो जाएगे। हम लोग और प्रॉब्लम होगा। अब्जे में आएगे तो इसी आदक प्राउड हो रहा है। और अब्जिक्शन हम लोग भी उठाये जाता है। मुम्रा में इतनी गर्दी तो हो नहीं वाली गर्दी। आप लोग दिन बर में एकेड़ है मार्केट रख तो वह भी एक दिनार। तो फिर प्रॉब्लम तो हो गई होगा। अभी हम लोग क्या अफ्तार वगिर आगा है। अफ्तारी में क्या होगा। चार बज़े तक मार्केट है उसके बाद क्या होगा। बाई ये जो बजार लगा है ना ये बजार लगाने का बहुत गलत तरीका है और ये तरीकी के अंदर जो बजार लगा गया है पुलिस वाले भी पुलिस आचन भी बोल बोल के ठक चुके ये बहुत गलत तरीका छोटे जगा दिया है इसके अंदर मुम्रा के अंदर तकलिफ बढ़ सकती है और हंडेड परसंट बढ़ेगी और हम लोग को ये लेडिस लोग को तकलिप ये तरीका नहीं है लगाने का बजार ये बजार लागाने का पुलीस को कम सक्वाइशन लेना चीए और पुलीस भी एक्षन ले लेके ठक चुकिए नागर पुलीस चार्शन खुद लिए यह अच्छा नहीं होगा और नुक्साने पप्लिक के लिए तो इस्टेप बना उसके लिए टाइमिंग चेंज रखो सुबा में रखो लेडिस लोग कम निकलेगी जैन्स लोग लेगे पटा पट जाएगे घर पे यह बहुत टाइमिंग गलते इतना रश और आगर ड इन दिन के लिए बागी अधर आप देखोगे ना भीवन्डी साइट होगे आपका जिते में मौमेडे इन सेरिया है ना हर जगा डेली मार्केट चल रही है तिर्व यह आपर हो रहे है तो हो नहीं है क्राउड क्योंकि आप एक एक दिन आर्द के रख रहे हैं यह रॉंग ह इना तो ठीक है क्राउड भी होता है सब तकलिफ हमको होती रोजदार साथ से दस रखो तो प्लीज अच्छा होगा यह टाइमिंग चेंज करो इसमें यादो मर जाएंगा कोई दूप से मरेंगा करोना से मरने माले जब मरेंगा पर दूप से पहले मरेंगे महरबानी करो कल स हमधान चालू हो रहा है उसका त्वैतराम करो हम लोग के लिए महरबानी करो छोटी चोटे बच्चे बेशने को लिकले महरं लोगोग के महले प das dozens लोगल को नहीं मालूम उसमें विबारी हमारे घर तक कर आहेंगी जीवनभाग में इस्टेशन के सामने एंग के बल्कूल म करो टाइमिंग चेंज करो यह टाइमिंग हम लोगों को नहीं पड़ वड़ेंगा यह जो टाइम रखा हुआ यह बारा से चार का बहुत गलट टाइम है और यह भीड देखो यहां के भीड जो इसकादर भीड है कि यह जो बोलते हैं क्या वारा यह एगी अभी जादा वह है तो मतलब मुल्सीबर टीमसी क्या चाहती है कि यहां कि मुसलमान लोग ज्यादा बीमार हो जाए हां यहां पर कोई सेटी नहीं है यह मार्किट की तो यह जो है शुबह जिस तरह बहुंबह का टाइम है सुबह सास से लेकर रहे वो टाइम रखो वो सबसे अच्छा टाइम है इसमें पॉब्लिक में रहे रहे और रेगुलर मार्केट यह हफते में जो तीन दीन है तो यह पॉब्लिक इसी तरह रहने वाली है और यह जो मसला हो हल नहीं होने वाला है और बढ़ जाएगा यहां कल मैंने नगर सेवक नगर स मसले का हल करो नहीं तो यहां पर मुम्रा में इस कदर वीमारी तेजी से फैलेगी कि तुम कंट्रोल करना तुमारे लिए मुष्किल हो जागी तुस तरह आपने इम्जान ने क्या कहा है बिलकुल रमजान का महीना कल से शुरू हो रहा है जो इतने धूप में दोपहर में मार्केट महिलाएं कैसे करेंगी वो भी इतनी भयानक बिमारी जबकी फैल रही है और भीड इस तरह से हो रही है इसलिए मार्केट का समय बदलना बेहद ही जरूरी है तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहार टाइम से ताजा तकी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें